नेटवर्क का अभिसरण। नेटवर्क अभिसरण को एकल नेटवर्क पर ध्वनि, वीडियो और डेटा सेवाओं के उपयोग के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। हम सभी जानते हैं कि हम ब्रॉडबैंड कनेक्शन में एक ही टेलीफोन लाइन पर एक साथ ध्वनि, वीडियो और डेटा का उपयोग कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार के ट्रांसमिशन माध्यमों के उपयोग से उपयोगकर्ताओं को उच्च बैंडविड्थ सेवाएं प्रदान करने के लिए विकास किया जा रहा है। ध्वनि संचार में अभिसरण। आज की तकनीक की दुनिया में कई उपकरणों का उपयोग करके और विभिन्न स्थानों से कई नेटवर्क की मदद से ध्वनि संचार किया जा सकता है। वाईफाई से हम एक साथ फोन, मोबाइल और कंप्यूटर के बीच ऐसा कनेक्शन बना सकते हैं। विभिन्न नेटवर्क के उपकरण गेटवे के माध्यम से एक दूसरे के साथ संचार कर सकते हैं। गेटवे ऐसे संचार उपकरण हैं जो उपयोगकर्ता को इंटरनेट से जोड़ते हैं। यह विभिन्न नेटवर्कों के बीच मध्यस्थ के रूप में काम करता है। वीडियो संचार का अभिसरण। इन दिनों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और वीडियो स्ट्रीमिंग, फेसबुक, व्हाट्सएप आदि कई मल्टीमीडिया एप्लीकेशन प्रसिद्ध हो रहे हैं। पहले के समय में पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन के माध्यम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जाती थी, लेकिन इन दिनों video conferencing wifi broadband connection के माध्यम से की जाती है, जो आईपी नेटवर्क का उपयोग करता है। इसके लिए मल्टीमीडिया सुविधा, कैमरा और सॉफ्टवेयर के साथ बस एक सिस्टम की आवश्यकता होती है। MPEG उच्च गुणवत्ता वाला और विश्वसनीय वीडियो संचार प्रदान करता है। पहले समाचार और फिल्में उपग्रह, बेतार और केबल का उपयोग करके प्रसारित किए जाते थे। उन संकेतों की गुणवत्ता शोरयुक्त, धीमी होती थी। अब IPTV और वीडियो ऑन डिमांड जैसी प्रौद्योगिकियां उच्च गुणवत्ता वाला वीडियो प्रदान करती हैं। दूरसंचार ऑपरेटर इन दिनों IPTV नामक प्रसारण सेवा प्रदान करते हैं, जिसकी मदद से उपयोगकर्ता अपने पारंपरिक टीवी सेट के साथ-साथ कंप्यूटर सिस्टम के माध्यम से भी वीडियो प्रसारण देख सकते हैं।